कोण के अंश को मापिए। यहाँ पर हमारे पास एक कोण है और हमें इसे मापना है और इसे मापने के लिए हमारे पास एक chanda भी दिया हुआ है और हम जानते हैं कि एक कोण को मापने के लिए हमें इस कोण के शीर्ष को चांदे के मध्य पे रखना होता है और उसके बाद हम कोण की एक किरण को इस चांदे के शून्य वाले अंश के अनुदिश रख देते हैं और दूसरी वाली किरण जहाँ कहीं भी आएगी वो हमें हमारे कोण का माप दे देगी। तो चलिए इस चांदे को उठाते हैं यहाँ से और पहले हम इसके शीर्ष को मध्य बिंदु से मिलाते हैं। मिल गया ये, ठीक। तो चलिए अब इसको घुमाते हैं इस चांदे को और इसका ये जो शून्य वाला निशान है इस वाली किरण से इसको मिला देते हैं। यहाँ पर हमने इसे शून्य वाली किरण से मिला दिया, ठीक है। अब हमें दिख रहा है कि हमारी ये जो दूसरी वाली किरण है ये 20 अंश पे आ रही है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना उत्तर लिख देंगे 20 अंश और ये 20 अंश हमें बता रहा है कि हमारे इन दोनों किरणों के बीच का कोण कितना है। चलिए इसकी जांच करते हैं। जी हाँ, ये सही है। अगला प्रश्न हल करते हैं। चलिए तो इसे नापने के लिए फिर से हम अपने इस चांदे के मध्य बिंदु को यहाँ इस कोण के शीर्ष से मिला देंगे और अब हम यहाँ पर अपने इस चांदे को घुमाएंगे इस तरीके से ताकि ये जो शून्य वाला निशान है वो हमारी किसी भी एक किरण से मिल जाए। तो चलिए इसको मैं इस वाली किरण से मिलाऊंगी। यहाँ पर मैंने इसको घुमा दिया, ये मिल गई हमारी इस शून्य वाली किरण से। और हमें दिख रहा है कि अगर हमने इसे शून्य से मिलाया तो हमारी दूसरी किरण आ रही है 90 अंश पे। इसका मतलब है कि हमारा ये वाला कोण एक समकोण है और हम देख सकते हैं कि अगर हम इसको आधार मान ले तो हमारी ये जो दूसरी वाली किरण है ये ठीक इसके ऊपर से जा रही है, तो इसलिए ये एक समकोण हुआ। यहाँ पर मैं 90 अंश लिखूंगी। चलिए अब अपने उत्तर की जांच कर लेते हैं। जी हाँ, ये भी ठीक है। अगला प्रश्न हल करेंगे। चलिए फिर से हमें यहाँ पर अपने इस कोण को अंश में मापना है और इसके लिए फिर से मैं अपने चांदे को उठाऊंगी और इसके मध्य बिंदु को इस कोण के शीर्ष से मिला दूंगी। ये हो गया, ठीक है। और अब मैं अपने शून्य वाले निशान को एक किरण से मिलाऊंगी। इसको मैं घुमाती हूँ ताकि ये शून्य से मिले। ये आ गया मेरा शून्य पे, ठीक है। और हम देख सकते हैं कि ये जो दूसरी किरण है ये 20 से थोड़ी ज्यादा है और 30 से थोड़ी कम, और ये ठीक ठीक 25 पे आ रही है कहीं। तो हम कह सकते हैं इन दोनों किरणों के बीच में 25 अंश की दूरी है। तो यहाँ पर मैं 25 लिखूंगी और ये हो गया मेरा उत्तर और इसकी हमने जांच भी कर ली और ये ठीक है। अगला प्रश्न हल करते हैं फिर से। अब यहाँ पर हमारे पास एक कोण है ऐसा और chanda है हमारे पास और इसे मापते हैं। मापने के लिए फिर से मैं इस चांदे के मध्य बिंदु को अपने शीर्ष से मिला दूंगी। यहाँ मैंने इसे मिला दिया और अब मैं अपने इस शून्य वाले निशान को अपनी इस किरण से मिलाऊंगी। इसके लिए फिर से मैं chanda घुमाऊंगी।
ये मेरा chanda घूम रहा है, यहाँ शून्य मुझे मिलाना है एक किरण से और ये मैंने शून्य को मिला दिया अपनी इस वाली किरण से। तो हम देख सकते हैं कि अगर हम chanda यहाँ पे रखते हैं इस किरण के अनुदिश, तो हमारी ये जो दूसरी किरण है ये 40 अंश पे आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों किरणें 40 अंश का कोण बना रही हैं। यहाँ पर मैं फिर से 40 लिखूंगी और अंश वाला चिन्ह पहले से यहाँ बना हुआ है। चलिए इसकी जांच करते हैं। जी हाँ, ये बिल्कुल ठीक है और हमने सभी प्रश्नों को सही सही हल कर लिया है।